Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 16 अक्टूबर और देखेंगे आज के पूरे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आप इस पूरा वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं आप हमें। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं दोस्तों। और वहाँ पर मैं करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस बनाए उसको आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए यदि आप आए हैं तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको उसी टाइम पे डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। दोस्तों प्लीज़ वीडियो शेयर ज़रूर किया करें, ठीक है। इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ भी, सपोर्ट और उनकी हेल्प करने के लिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष ये पंद्रह अक्टूबर को, ठीक है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, पंद्रह अक्टूबर को। देखिए आपको बता दें पंद्रह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस मनाया जाता है, यानी international day of rural women, ठीक है। यह दिवस ग्रामीण परिवारों और समुदायों की स्थिरता सुनिश्चित करने, ग्रामीण आजीविका और समग्र कल्याण में सुधार सुनिश्चित करने में महिलाओं और लड़कियों की महत्वपूर्ण भूमिका को मान्यता देता है। यहाँ पे ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस 2018 का थीम क्या था, तो ये आपको बता दें इस वर्ष का जो विषय है वो है sustainable infrastructure services and social protection for gender equality and the empowerment of rural women and girls, ठीक है। एक बार मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, sustainable infrastructure services and social protection for gender equality of the empowerment of rural women and girls, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह अक्टूबर को। यहाँ पे अगर बात करें बारह जनवरी की दोस्तों, तो बारह जनवरी को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय युवा दिवस, नेशनल यूथ डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है प्रतिवर्ष। स्वामी विवेकानंद जी के जन्म दिवस के अवसर पर ये मनाया जाता है, ठीक है। बारह जनवरी को ही स्वामी विवेकानंद जी का जन्म हुआ था। और दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन हर एग्जाम में पक्का पूछा जाता है, एक क्वेश्चन तो आप श्योर समझिए, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना। बात करें अगर नौ जनवरी की दोस्तों, तो नौ जनवरी को प्रतिवर्ष प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, ठीक है। क्या मनाया जाता है? प्रवासी भारतीय दिवस। अब यहाँ पे प्रवासी भारतीय दिवस क्या है आप सबके लिए बता दूं, बहुत बेहद इंपॉर्टेंट है ये। भारत सरकार द्वारा प्रतिवर्ष दोस्तों नौ जनवरी के दिन प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। देखिए यहाँ पे बता दें कि महात्मा गांधी इसी दिन सन 1915 में दक्षिण अफ्रीका से स्वदेश वापस आए थे, ठीक है। तो भारतीयों को देश से जोड़ने के मकसद से लेकर दिल्ली में नौ से ग्यारह जनवरी 2003 के बीच पहला प्रवासी दिवस का आयोजन हुआ था।
आपको बता दें कि पूर्व प्रधानमंत्री जो अपने अटल बिहारी वाजपेयी जी थे, कार्यक्रम की शुरुआत की थी 2003 से ही और प्रवासी भारतीय दिवस मनाने की शुरुआत इस अवसर पर प्राय तीन दिवसीय कार्यक्रम आयोजित किया जाता है। ठीक है, और इसके पीछे मनाने का आशय ये दोस्तों का प्रवासी भारतीयों की भारत के प्रति सोच, भावना की अभिव्यक्ति, देशवासियों के साथ सकारात्मक बातचीत के लिए मंच उपलब्ध कराना और विश्व के सभी देशों में अप्रवासी भारतीयों को नेटवर्क बनाना तथा युवा पीढ़ी को अप्रवासियों से जोड़ना है। ठीक है, और इसको बता दें कि प्रवासी भारतीय दिवस शुरू करने का श्रेय किसको जाता है? ये लक्ष्मी मल सिंघवी कमेटी को जाता है। ठीक है, प्रवासी भारतीय सम्मान क्या है? प्रवासी भारतीय सम्मान भारत के प्रवासी भारतीयों के मामले में मंत्रालय द्वारा स्थापित एक पुरस्कार जो प्रतिवर्ष प्रवासी भारतीय दिवस के अवसर पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रदान किया जाता है। ठीक है, पहला सम्मेलन हुआ था 2003 में नई दिल्ली में, और जो अगला सम्मे अगला जो प्रवासी भारतीय दिवस होगा दोस्तों वो होगा बनारसी में 2019 में होगा ये। ठीक है, बनारस में होगा, तो ये आपको याद रखना है, यूपी के बनारस में, ये भी आपको याद रखना है। तो प्रतिवर्ष 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अब आपको क्लियर हो गया होगा प्रवासी भारतीय दिवस के बारे में सारे फैक्ट। वहीं दोस्तों अगर बात करें 15 अक्टूबर के बारे में, तो 15 अक्टूबर को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस आपको बता दिया, और 11 अक्टूबर को मनाया जाता है प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, ये आपको याद रखना है, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है 24 जनवरी को। ठीक है, नेशनल, यहाँ पे आपको कंफ्यूज नेशनल और इंटरनेशनल में आपको अंतर समझना है। ठीक है, 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस, जबकि दोस्तों 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। ठीक है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारियाँ मिल जाती है, आप नोट जरूर किया करें डेली अपने नोट्स में, और रिवीजन भी किया करें। कई लोग कमेंट करते हैं कि सर मुझे चीज़ें याद नहीं होती, भूल जाता हूँ मैं, तो इसके लिए एक ही तरीका है, आप रिवीजन करें डेली, हर संडे को रिवीजन करें, आप एक टाइम बना लें तो हर तीसरे दिन रिवीजन करें, रिवीजन करेंगे तभी आपको चीज़ें याद रहेंगी। चलिए इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में शेयर करूंगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगला क्वेश्चन है, Sultan Johor cup junior hockey खिताब किस देश ने जीता है? दोस्तों सुल्तान जोहोर कप हॉकी खिताब जीता है ब्रिटेन ने। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट है। देखिए आपको बता दें कि हॉकी में ग्रेट ब्रिटेन ने 2018 का सुल्तान ऑफ जोहर कप जीत लिया है। मलेशिया के जोहर बहरू में ग्रेट ब्रिटेन ने फाइनल में भारत को हराया है। ठीक है, इंडिया को हराया है। टूर्नामेंट में जो अन्य टीमें जापान, ऑस्ट्रेलिया, मलेशिया और न्यूजीलैंड थी। पिछले वर्ष की उपविजेता टीम ग्रेट ब्रिटेन ने इस बार की जीत के साथ दूसरा सुल्तान जोहर कप खिताब अपने नाम किया है। दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें हम मलेशिया की, तो मलेशिया की राजधानी क्या है? कुआलालंपुर है। मलेशिया की करेंसी क्या है? मलेशियाई रिंगित। ठीक है, मलेशियाई रिंगित। तो Sultan Johor cup junior hockey खिताब किस देश ने जीता है? जीता है ब्रिटेन ने। ठीक है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भारत के किस राज्य को विश्व के पहले पूर्ण ऑर्गेनिक राज्य का दर्जा प्रदान किया गया है? दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम के लिए जरूर पूछा जाएगा। तो आपको बता दें कि भारत के विश्व का पहला पूर्ण ऑर्गेनिक राज्य का दर्जा मिल गया है सिक्किम को, ऑप्शन डी राइट है।
देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पे बता दें कि उत्तर पूर्वी राज्य सिक्किम ने संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन भविष्य नीति पुरस्कार दो हज़ार अठारह के विश्व के पहले हंड्रेड परसेंट कार्बनिक राज्य का जीता है। और सिक्किम ने 25 देशों से इक्की इक्यावन नामांकन नीतियों और भविष्य नीति पुरस्कार दो हज़ार अठारह का स्वर्ण पुरस्कार जीता है, जिसे सर्वश्रेष्ठ नीतियों के लिए ऑस्कर भी कहा जाता है। ठीक है, इसके अलावा भविष्य नीति के पुरस्कार के सिल्वर पुरस्कार दो हज़ार अठारह में ब्राज़ील, डेनमार्क और इक्वाडोर की नीतियों को सम्मानित किया गया था। और सभी विजेताओं को दोस्तों रोम में विश्व खाद्य सप्ताह के जश्न के दौरान F A F A O यानी संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन एक समारोह में इसे पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। और ये संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ पे, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो पूछा जाता है इटली रोम में। ठीक है, कहाँ पे इसका मुख्यालय संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन का? इटली रोम में। ठीक है दोस्तों, तो भारत के किस राज्य को विश्व का पहला पूर्ण ऑर्गेनिक राज्य का दर्जा प्रदान किया गया है? यह किया गया सिक्किम को, ऑप्शन डी राइट है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, केंद्र सरकार द्वारा जनता के लिए स्वर्ण निवेश हेतु किस योजना का आरंभ किया गया है? तो दोस्तों केंद्र सरकार द्वारा जनता के लिए स्वर्ण निवेश हेतु आरंभ किया गया gold bond, option C right है, गोल्ड बॉन्ड। देखिए आपको बता दें कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी जानकारी में कहा गया है कि तय कार्यक्रम के तहत सरकारी स्वर्ण बॉन्ड योजना अक्टूबर दो हज़ार अठारह से फरवरी दो हज़ार उन्नीस तक हर महीने जारी की जाएगी। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नेशनल हेल्थ प्रोफाइल दो हज़ार अठारह के अनुसार देश में होने वाली संक्रामक बीमारियों से सांस संबंधी बीमारियों का कितना प्रतिशत शामिल है? तो राइट आंसर इसका 69 परसेंट ऑप्शन डी। देखिए नेशनल हेल्थ प्रोफाइल दो हज़ार अठारह के अनुसार देश में होने वाली संक्रामक बीमारियों से सांस संबंधी बीमारियों में सबसे ज़्यादा 69 परसेंट शामिल है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत ने इंडोनेशिया में हुए दो हज़ार अठारह में एशियन पैरा गेम्स में कितने पदक जीतकर टूर्नामेंट इतिहास में अब तक का अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन है सेवेंटी टू। देखिए आपको बता दें भारत ने इंडोनेशिया में दो हज़ार अठारह में एशियन पैरा गेम्स बहत्तर पदक जीतकर टूर्नामेंट इतिहास में अब तक का अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। इस बार भारत ने पंद्रह स्वर्ण, चौबीस रजत और तैंतीस कांस्य पदक अपने नाम किए। ठीक है, टोटल सेवेंटी टू मेडल, इसमें से फिफ्टीन गोल्ड, चौबीस रजत और थर्टी थ्री कांस्य पदक। ठीक है, तो ये आपको याद रखना। इससे अलावा दोस्तों एशियन गेम्स भी हुए थे इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पोलेमबैग में। तो इंडोनेशिया एशियन गेम्स से रिलेटेड मैं वीडियोस बना चुका हूँ आपके लिए, आप लोगों ने देखा भी, जिन लोगों ने नहीं देखा है यह आई बटन पे भी आएगी लिंक, तो उस आई बटन क्लिक करके आप देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के राज्यपाल जो है सत्य मलिक की अध्यक्ष, सत्यपाल मलिक की अध्यक्षता में श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड के तीर्थयात्रियों को कितने लाख रुपए तक मुफ्त दुर्घटना बीमा कवर मुहैया कराने का निर्णय लिया गया है? राइट आंसर इसका ऑप्शन डी पाँच लाख रुपए। देखिए आपको बता दें जम्मू कश्मीर के जो गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक की अध्यक्षता में श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड ने तीर्थयात्रियों को पाँच लाख रुपए तक मुफ्त दुर्घटना बीमा कवर मुहैया कराने का निर्णय लिया है। बोर्ड के मुताबिक पाँच वर्ष और अधिक उम्र के लोगों को पाँच लाख रुपए और उससे कम उम्र के बच्चों को तीन लाख रुपए तक का बीमा दिया जाएगा, जिसका खर्च बोर्ड उठाएगा। ठीक है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी पाँच लाख रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैबिनेट नियुक्ति समिति ने निम्न में से किसे वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? देखिए वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद को इंग्लिश में सी एस आई आर, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Council of scientific and industrial research. ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, council of scientific and industrial research. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर शेखर मंडे, यानी ऑप्शन बी राइट है। देखिए कैबिनेट नियुक्ति समिति ने डॉक्टर शेखर मंडे को वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद का महानिदेशक नियुक्त किया है। तो गिरीश साहनी की जगह लेंगे, गिरीश साहनी अगस्त दो अठारह में सेवानिवृत्त हुए। ठीक है, तो गिरीश साहनी की जगह लेंगे, ये भी आपको याद रखना है। तो कैबिनेट नियुक्ति समिति ने निम्न में से किसे वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद का महानिदेशक नियुक्त किया है? डॉक्टर शेखर मंडे को गिरीश साहनी की जगह लेंगे। और दोस्तों जो सी एस आई आर है यानी वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद, इसकी स्थापना हुई थी 26 सितंबर 1942 में। ठीक है, 26 सितंबर 1942 में की स्थापना हुई थी। आपको बता दें कि इसका जो अध्यक्ष होता है वो भारत का प्रधान पीएम ऑफ इंडिया होता है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, भारत का प्रधानमंत्री इसका अध्यक्ष होता है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, भारत के युवा शटलर लक्ष्य सेन ने युवा ओलंपिक खेल दो अठारह में बैडमिंटन में कौन सा पदक जीता है? तो जीता है रजत पदक, ऑप्शन ए राइट है। देखिए भारत के युवा शटलर लक्ष्य सेन ने युवा ओलंपिक खेल दो अठारह में बैडमिंटन में रजत पदक जीता है। उन्होंने यह पदक पुरुषों के एकल वर्ग में जीता। लक्ष्य सेन फाइनल में चीनी खिलाड़ी जो है सिफेंग लीसे को पंद्रह इक्कीस उन्नीस इक्कीस से हराया है। ठीक है, और ये यूथ ओलंपिक गेम्स कहाँ पे हो रहे हैं? अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स में। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सारे। ठीक है, उसके अलावा दोस्तों अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। अ, मैंने क्वेश्चन पूछा था युवा ओलंपिक खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? ये बन गई मनु भाकर। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन था, सभी स्टूडेंट ने काफ़ी डिटेल में बताया था क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते दोस्तों आज का सवाल क्या है। आज का क्वेश्चन दोस्तों ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो अठारह में भारत को कौन सा स्थान मिला है? ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यदि आपने कल की वीडियो देखी होगी तो आपको आंसर पता होगा, यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी जस्ट यहाँ पे एंड स्क्रीन में भी आएगा, तो जरूर देख लें। ठीक है, और उसके अलावा दोस्तों इंडेक्स से रिलेटेड मैं वीडियोस बना चुका हूँ, आई बटन पे आएगा तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक है, और दोस्तों यदि आपने अभी तक हमें फेसबुक पे, Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। Online Study Point के नाम से हमारी आईडी है, वहाँ पे मैं बहुत सारे अपडेट शेयर करता हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।